Wayanad Lok Sabha seat पर तेरह नवंबर को उपचुनाव के लिए वोटिंग होनी है। इससे पहले तीन नवंबर को कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi और पार्टी महासचिव Priyanka Gandhi ने वायनाड में जनसभाओं को संबोधित किया। जहां एक ओर Priyanka Gandhi ने वायनाड की जनता को संबोधित कर अपनी बात कही, तो वहीं राहुल ने भी प्रियंका के लिए वोट मांगे। इसके साथ ही दोनों नेताओं ने बीजेपी सरकार पर भी निशाना साधा। तो क्या कुछ कहा दोनों नेताओं ने, जानिए इस रिपोर्ट में।
तीन नवंबर को कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi वायनाड पहुंचे। यहां दोनों ही नेताओं ने कई जनसभाओं को संबोधित किया। इस दौरान Priyanka Gandhi ने बतौर लोकसभा उम्मीदवार जनता को संबोधित किया, तो वहीं Rahul Gandhi ने भी प्रियंका के लिए प्रचार किया। इस दौरान दोनों ने बीजेपी सरकार पर भी जमकर निशाना साधा। प्रियंका ने कहा कि जब राहुल ने वायनाड से चुनाव लड़ा तो उन्हें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। पीएम मोदी और बीजेपी ने राहुल की छवि को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन मैं आप लोगों का इस बात के लिए आभार व्यक्त करती हूं कि आपने ऐसे मुश्किल समय में Rahul Gandhi का साथ नहीं छोड़ा। इसके साथ ही Rahul Gandhi ने भी वायनाड की जनता को संबोधित करते हुए प्रियंका के लिए प्रचार किया। राहुल ने कहा कि ये पहली बार है कि मैं अपनी बहन के लिए प्रचार करने के लिए किसी सभा में आया हूं। मेरे पहले चुनाव के दौरान मेरी बहन ने मेरे लिए प्रचार किया और तब से वो ऐसा कर रही है। उन्होंने हमारी माँ और पिता के लिए भी प्रचार किया। वो पूरे समय एक प्रचारक रही है और अब तक कभी चुनाव में खड़ी नहीं हुई, लेकिन इस बार वो चुनाव लड़ रही है और मैं दावा करता हूं कि वो वायनाड के लिए बेस्ट एम पी साबित होगी। इससे साफ है कि प्रियंका और राहुल दोनों ही वायनाड लोकसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से मैदान पर डटे हुए हैं। बता दें कि वायनाड लोकसभा सीट पर तेरह नवंबर को वोटिंग होगी, जिसके नतीजे तेईस नवंबर को सामने आएंगे। DB Live की रिपोर्ट।